देखिए, मैंने इसी कार्यक्रम में कहा था कि अमेठी से राहुल गांधी लड़ेंगे चुनाव, और हमें लगता है आज शाम को सीईसी की बैठक के बाद उसकी घोषणा हो जाएगी, क्योंकि एक प्रक्रिया है और सीईसी में उस पर चर्चा होगी। रायबरेली को लेकर के मुझे थोड़ा सा अभी डाउट ये है कि दो शायद प्रियंका लड़ेंगी या नहीं लड़ेंगी, क्योंकि उनको पूरे देश में प्रचार भी करना है तो सारे चरणों में, और इसीलिए एक नाम और चला है शीला कौल जी के बेटे का, अपने अमर उजाला में आज खबर छपी है, वो भी परिवार से एक्सटेंडेड फैमिली के रूप में है। और रायबरेली से पहले भी कैप्टन सतीश शर्मा भी जीत चुके हैं चुनाव, जब उन्नीस सौ निन्यानवे में सोनिया गांधी अमेठी से लड़ रही थी और कैप्टन साहब को अरुण नेहरू के खिलाफ चुनाव जीते थे वो।
और मैं गलत नहीं हूँ तो Priyanka Gandhi लखनऊ में उन्हीं के घर रुकती थी, उन्हीं का घर लिया था।
और अरुण नेहरू के खिलाफ जो सतीश शर्मा जीते थे वो पूर्णिमा जी को याद होगा, हम लोग उस समय लखनऊ में ही थे, जो प्रियंका का भाषण था उस भाषण से जीते थे, क्योंकि अरुण ने उन्होंने कहा था कि मेरे पिता की पीठ में खंजर भोंकने वाले को आप लोग चुनेंगे या मेरे पिता के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाले को आप चुनेंगे, सतीश शर्मा। तो नहीं नहीं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं तो प्रसंग कोट कर रहा हूँ। तो इस तरह का चुनाव हुआ। एक सवाल बार Varun Gandhi वाली बात मैं बता दूं आपको, अगर प्रियंका रायबरेली से लड़ती है तो Varun Gandhi उनके खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे, ये मान लीजिए। Varun Gandhi से भारतीय जनता पार्टी के शीर्षस्थ नेताओं ने बात की है, नड्डा जी ने की है, जहाँ तक मेरी सूत्रों के अनुसार जानकारी है, मुझे कोई कोई Varun Gandhi ने मुझे बताया हो, किसी ने बताया हो नहीं, लेकिन जो ए, सूत्रों के अनुसार, जो मेरे अपने सूत्रों, उनका कहना है कि भाजपा अध्यक्ष ने बात की, गृहमंत्री जी ने बात की और प्रधानमंत्री जी ने भी बात की फ़ोन पर, लेकिन Varun Gandhi ने बड़ी विनम्रता से अपनी असमर्थता जाहिर की है कि Priyanka Gandhi के खिलाफ, वह मतलब मैं परिवार के खिलाफ मुझे जाना मेरे लिए संभव नहीं है। उन्होंने बड़ी विनम्रता से और कहा पार्टी मेरे लिए सब कुछ है, लेकिन कुछ मजबूरियां होती हैं, व्यवस्था जो मुझे मेरे सूत्रों ने ही बताया। अब कितना है बाकी तो Varun Gandhi जाने, भाजपा जाने, शीर्ष नेतृत्व जाने, लेकिन अगर ये हो सकता है कि अगर कोई गैर गांधी लड़े तब भारतीय जनता पार्टी अगर उनको टिकट देना चाहे तब वो लड़ेंगे, फिर क्या दिक्कत है, फिर तो सीट, लेकिन ये भी हो सकता है फिर सब शायद भाजपा उनको ऑफर ही ना करे, तब वो मनोज पांडे और तमाम सारे जो नाम है वहाँ, दिनेश सिंह और अदिति सिंह और वो क्या कहते हैं राजा राकेश बहादुर सिंह, इनके जो नाम चले हैं फिर उनमें किसी को ट्राई करे। वो तो Varun का उपयोग तो प्रियंका के खिलाफ करना चाहती है भारतीय जनता पार्टी, तो वो शायद उपयोग अपने परिवार के खिलाफ होना नहीं चाहिए। उसका एक इतिहास भी है। मेनका जी राजीव गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ी थी, बाई इलेक्शन जब हुआ था अमेठी का, संजय गांधी की मृत्यु के बाद, और उस उनके चुनाव लड़ने से उस परिवार में एक स्थायी दरार पड़ गई, वो दरार पड़ गई। और हुआ यह कि सोनिया जी और मेनका जी के बीच बहुत बड़ी संवादहीनता बन गई, वो एक इतिहास। लेकिन Varun, प्रियंका और राहुल के बीच में जो रिश्ते रहे, प्रियंका Varun के बहुत अच्छे रिश्ते हैं, संवाद बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन राहुल से भी खराब रिश्ते नहीं हैं उनके।
ये गलत सूचना है। राहुल से खराब रिश्ते लंदन में जब राहुल पढ़ रहे थे, Varun भी लंदन में थे, तो दोनों खूब मिलते थे, कई बार साथ भी रहे हैं वो। और अभी केदारनाथ में मध्य प्रदेश चुनाव के दौरान दोनों एक साथ वहाँ थे और करीब 35-40 मिनट दोनों की बंद कमरे में बैठ के बात हुई। ये सारी चीज़ें तो पब्लिक डोमेन में है, लेकिन बातचीत उनकी Priyanka गांधी से ज़्यादा होती है, संवाद प्रियंका से ज़्यादा है। प्रियंका उनके घर भी जाती हैं और वो उनका है। राहुल के साथ उतनी गर्माहट रिश्तों की नहीं है जो प्रियंका के साथ है, लेकिन कोई अदावत भी नहीं है। तो Varun इस चीज़ को मुझे जो लगता है कि शायद जो एक दरार काफ़ी हद तक निजी रिश्तों में, राजनीतिक रूप से दोनों अलग अलग हैं, पर वो बीजेपी में है, वो मेनका चुनाव लड़ रही हैं सुल्तानपुर से, तो वो इसलिए जो है उसको ख़त्म नहीं करना चाहते कि परिवार में एक निजी रिश्ते बने हुए हैं वो बने रहें, क्योंकि अगर एक बार लड़ गए चुनाव प्रियंका के खिलाफ या दोनों, तो फिर वो हम हमेशा के लिए वो एक हो जाएगा मामला। तो शायद वो इस गंभीरता को, संवेदनशीलता को समझते हैं, इसलिए मुझे जहाँ तक जानकारी है सूत्रों के मुताबिक है, वो शायद चुनाव प्रियंका के खिलाफ नहीं लड़ेंगे। ये तो मैं बिल्कुल इस बात को कह, जो आप लोगों ने कहा था ना कुछ बताइए क्या हो रहा है, तो ये मैं बता रहा हूँ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।